राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी और Congress के साथ स्थानीय पार्टियां भी आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। पार्टी प्रदेश में एक एक लोकसभा सीट की गणित देख रही है। ऐसे में मेवाड़ वागड़ की चार लोकसभा सीट भी बहुत अहम है, लेकिन इन चारों में से एक Banswara Seat की हवा इस बार कुछ और ही हवा बयां कर रही है। अब तक यहाँ से BJP और Congress के सांसद बनते आ रहे हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव में यहाँ की स्थानीय पार्टी भी चौंका रही है। बांसवाड़ा लोकसभा सीट पर पिछली बार दो बार से BJP जीत रही है, लेकिन इस बार विधानसभा चुनाव के आंकड़े पर नजर डालें तो यहाँ BJP कमजोर और Congress मजबूत नजर आ रही है। लेकिन तीसरी पार्टी भी इस सीट पर सेंध मारने की बैठी है, क्योंकि हाल ही में विधानसभा चुनाव ने इस पार्टी में पूरी तरह से कॉन्फिडेंस ला दिया है। जिस तीसरी पार्टी की हम बात कर रहे हैं वह Bharat Adivasi Party है। बांसवाड़ा लोकसभा सीट जनजातीय आरक्षित सीट है। इस लोकसभा में डूंगरपुर बांसवाड़ा जिले की आठ विधानसभा सीटें आती हैं। इन आठ विधानसभा सीटों में BJP के सिर्फ दो विधायक हैं, वहीं Bharat Adivasi Party एक विधायक है, Congress पार्टी के पांच विधायक हैं। Bharat Adivasi Party यहाँ चाहे तो एक विधायक है, लेकिन विधानसभा चुनाव के परिणाम को देखते हुए चार सीटों पर दूसरे नंबर पर ही रही है। ये आंकड़े BJP के लिए सबसे ज्यादा चिंता का विषय है। बांसवाड़ा लोकसभा सीट पर साल 2019 के लोकसभा चुनाव के समय जारी आंकड़ों के अनुसार यहाँ की जनसंख्या करीब उनतीस लाख है, जिसमें से 20 लाख वोटर्स हैं। इनमें भी ज्यादातर गाँव में निवास करते हैं। पिछले छह चुनाव की बात करें तो यहाँ साल 2024 में BJP के धन सिंह रावत, साल 2019 में Congress के ताराचंद भागौर और साल 2014 में BJP के मानशंकर नेमाना और साल 2019 में BJP के कनकमल कटारा जीते थे। गौरतलब है कि इससे पहले साल उन्नीस सौ बावन में और उन्नीस सौ छप्पन में तक 10 बार सीट से Congress के सांसद रहे हैं। Banswara Seat Congress की गढ़ थी, लेकिन पहले BJP ने सेंध लगाकर इस सीट पर अपना परचम लहराया। अब यहाँ तीसरी पार्टी भी दावेदारी कर रही है।